आप रोज कितने घंटे पढ़ते हों? एक घंटा, दो घंटे या मैक्सिमम 6 गया 7 घंटे वो भी स्कूल कॉलिज के स्टडी आर्ज को इंक्लूट करके Can you believe एक कंट्री ऐसी है जहां रोज स्ट्रेट्स 17 घंटे तक पढ़ाई करते हैं? जी हाँ हमारी कंट्री से लगबख 5000 किलोमेटर दूर एक कंट्री है साउथ कोरिया साउथ कोरिया का नाम सुनके आपके माइंड में क्या आता है? नहीं नहीं ये तो नॉर्थ कोरिया है BTS, K-POP, Squid Game, Seoul पर कि आपको पता है साउथ कोरिया स्ट्रेट्स का डेली रोटीन काफी अन्बिलीवेबल है यहां आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे साउथ कोरिया स्ट्रेट्स के डेली रोटीन और इसके कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में तो आईए बात करते हैं अज के इस टॉपिक की और शुरू करते हैं आज की ये वीडियो एजुकेशन सिस्टम की बात होती है तो साउथ कोरिया बाकी कंट्री से काफी आगे रहता है वर्ल्ड की टॉप एजुकेशन रैंकिंग्स में भी साउथ कोरिया हमेशा सही टॉप पोजिशन में रहा है यहां का लिटरेसी स्कोर भी लगभग सौके आसपास है इट्स नो सर्प्राइस कि most of the students from all over the world साउथ कोरिया को अपनी favorite study destination की तरह देखते हैं और PhD स्कॉलर्स के बीच में भी साउथ कोरिया काफी popular आए साउथ कोरिया में एजुकेशन को एजुकेशन नहीं बलकी एक obsession की तरह देखा जाता है 1950-1953 Korean War में जब इस कंट्री की economy बरबाद हो चुकी थी तब से लेकर आज तक इस कंट्री में एजुकेशन एक obsession बन गई है यही वज़ा है कि साउथ कोरिया का high school student 16-17 घंटे तक स्कूल में रहता है इनका स्कूल हमारी ही तरह सुबा 8 बजे से start होता है और रात के 12 एक बजे तक चलता है यहाँ जैसे ही स्कूल स्टार्ट होता है सुबा 8 बजे फॉर्स्ट पीरियड में ही काफी सारे student सोते हुए दिखाई देंगे अगर हमारे यहाँ पर कोई student क्लास में सोता हुआ दिखाई दे तो उसके साथ क्या होगा सोचिए डाट पड़ेगी क्लास से बाहर निकाल दिया जाएगा पर क्योंकि यह साथ कोरिया है यहाँ कुछ भी नॉर्मल नहीं है तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होता टीचर स्ट्रेंड को कुछ नहीं बोलते एस पर दिरूल साथ कोरिया में क्लास में सोते हुए स्ट्रेंड को कोई भी किसी भी तरह से डिस्टर्ब नहीं कर सकता इसी से रिलेटेड एक स्टडी कंड़क्ट की गई जिसमें देखा गया कि वन थर्ड स्ट्रेंड क्लास के टाइम पर सोते हैं जो वहाँ पर बिल्कुल ही नॉर्मल माना जाता है अब बात आती है कि ऐसा क्यों होता है साथ कोरियन स्ट्रेंड के डेली रूटिन पर एक नज़र डाली है सुबा च्छे, साड़े च्छे बजे उठना है ब्रेकफास्ट करना है और तयार हो जाना है स्कूल जाने के लिए साड़े साथ बजे एक बस लेनी है या फिर जैसे भी आपको जाना है वैसे आप स्कूल जाएंगे आठ बजे स्कूल पहुंचते हैं आठ बच के 10 मिनट से होम रूम स्टार्ट होता है या आपके टीचर या क्लास टीचर आते हैं फॉर्मली स्टुएंट से बात करते हैं कि आज की क्लास में हम क्या डिसकस करने वाले हैं साड़े 8 बजे आफटर ए शौर्ट होम रूम टाइम क्लास स्टार्ट होती है और 50-50 मिनट की क्लास चुरू हो जाती है जो लगबख साड़े 12 बजे तक चलती है साड़े 12 बजे हो जाता है आपका लंच टाइम अब साड़े 12 से देड़ बजे तक स्टुएंट्स सौकर खेलते हैं बास्केट बॉल, बैडमिन्टन, टैनिस या जो भी वो करना चाते हैं वो कर सकते हैं, लंच के साथ या फिर लंच के बाद देड़ बजे से साड़े 4 बजे तक आफ्रनून क्लास स्टार्ट होती है जो 3 पीरिड तक चलती है साड़े 4 बजे, होम रूम का टाइम होता है लेकिन इसमें स्टुरेंट्स पढ़ाई नहीं करते बलकि क्लासरूम की सफाई करते है उनको क्लास के एक एक हिस्सा दे दिया जाता है जिसको वो अच्छी तरह से साफ करते है 5 बजे, फाइनली बैल बच जाती है पर वेट ये बैल वापस घर जाने के लिए नहीं है ये है याजा टाइम याजा यानी सेल्फ स्टड़ी इसमें सारे स्टुडेंट्स लाइबेरी में जाकर सेल्फ स्टड़ी करते है तीन गंटे बाद यानी आठ बजे एक और बैल बच ती है जिसका मतलब होता है दस मिनिट का ब्रेक और फिर याजा पार्ट टू फिर दो गंटे सेल्फ स्टड़ी करते है अब फाइनली दस बजे बैल बचती है और अब फाइनली सारे स्टुडेंट्स जा सकते है अपने घर नई इस बैल का मतलब होता है याजा टाइम ओवर अब वो कहां जाते है ये आपको बताएंगे पर उससे पहले जान लेते हैं कि क्यूं साउथ कोरिया में स्टुडेंट्स पर इतना जुल्म किया जाता है क्यूं वहां के स्टुडेंट्स इतनी जादा पढ़ाई करते है इस कठोर तपस्या के पीछे का रीजन है सन यंग एक्जाम यही वो एक्जाम है जिसकी प्रपरेशन बचपन से ही सारे स्टुडेंट्स करते है इस लाइक सी सेट फॉर देम इस एक्जाम की इंपोर्टेंस साउथ कोरिया में इतनी जादा है कि इस दिन साउथ कोरिया से कोई भी फ्लाइट नहीं जाती सारे रोट पर पुलिस पेटोलिंग करती है बहुत जादा सेक्योटी रहती है और पूरी तरह से साइलेंस मेंटेन किया जाता है यह आठ घंटे के बैक टुबैक एक्जाम होते हैं जो स्टुडेंट्स के लिए काफी कुछ डिसाइड करते हैं लाइक वो कौन सी उनिवर्सिटी में एडमिशन लेंगे उनकी जोब, प्रोस्पेक्ट, उनकी इंकम, फ्यूचर और भी बहुत कुछ एक इस्टुडेंट्स जिसने अपनी स्टार्टिंग के पढ़ाई साउथ कोरिया में की है और फिलहाल वो कैलिफॉर्णिया में सेडल हो चुकी है उससे बात करने पर पता लगा कि साउथ कोरिया में टॉप युनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए स्टुडेंट्स पर उनके पैरेंट्स और सोसाइटी का बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है सब भी पैरेंट्स चाते हैं कि उनके बच्चे SNU, कोरिया युनिवरसिटी, यहन से युनिवरसिटी जैसी टॉप युनिवरसिटी में एड्मिशर ले जिस वजा से वहां का competition बहुत ज़्यादा हाई रहता है इसी वजा से इतनी कम age सही उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा hard work करके train किया जाता है इससे पहले हम बात कर रहे थे कि याजा 2 के बाद रात के 10 बज़े bell बजने पर बच्चे अपने घर नहीं जाते तो आखिर जाते का हैं ये बच्चे जाते हैं after school classes जिने कहा जाता है हॉगवन स्कूल ये एक तरह की private tuition होती है जो रात में 10 बज़े से साड़े बारा या फिर एक बज़े तक चलती है ये private tuition इतनी expensive होती है कि half of the monthly earning इसी में चली जाती है वहां के parents की students पर इतना सारा pressure हो जाता है उसके बाद जब ये exam हो जाता है तो वहां के students अपना stress relief करने के लिए जो करते हैं उसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते वो सारे students अपनी सारी books को far कर literary far कर हवा में उड़ा देते हैं ये काफी जादा weird बात है ओके अब मान लीजिए कि आप एक South Korean है आपने ये exam भी crack किया अच्छी university में admission भी मिल गया वहां भी अच्छे marks के साथ degree complete कर ली इसके बाद जब बात आती है जॉब की तो आपके parents आपको धेर सारा पैसा देते हैं plastic surgery कराने के लिए क्यूं? क्यूंकि South Korea में talented लोगों से ज़ादा good looking लोगों को preference दी जाती है हर job, हर profession में इसी वज़ा से अब South Korea में blind interview का rule बना दिया गया है जिससे लोगों को plastic surgery करवाने की ज़रूरत ना पड़े blind interview में बिना candidate का face देखे, बिना photo देखे उसकी आवाज सुनकर उसे accept या reject किया जाता है इतना सब जानने के बाद आपको तो पता लगी गया होगा कि South Korean students की life कितनी ज़्यादा stressful और difficult है हो सकता है कि इसके कुछ advantage भी हो पर उनके इस routine की वज़ा से South Korean students में sleep deprivation की काफी problem तेजी से बढ़ी है यहां के students से वरटने पर ध्यान देते हैं जिस वज़ा से उनकी creativity का भी सत्यनाश हो जाता है WHO की 2019 की report के according South Korea world while 12th highest society rate वाली country है 2012 में South Korea का fourth main cause of death society ही था और इन societies में सबसे ज़्यादा होते हैं students आपका क्या कहना है Korean students के daily life routine पर comment section में जरूर शेयर करें क्लास में सोने के अलावा आपको और क्या अच्छा रगा इनके routine का हमारे साथ जरूर शेयर कीजिए comment section में ये वीडियो अगर आपको पसंद आई होते इसको like कीजिए और ऐसी ही informative वीडियो देखने के लिए subscribe कीजिए the psychology classes को thanks for watching